दाकर खबर बेखोफ जुबां बेबाग अंदाज लोगों ने पुरानी खबर नहीं देखी उन्हें मैं थोड़ा सा याद दिला दू कि वो खबर थी मेरट से मेरट नगर निगम का चुनाओ इस बार बस्वा पार्टी की परतियासी सुनीता वर्मने जीता है और उनसे जब एक पत्रकार ने सवाल किया कि पिछली बार की तरह क कि आप जडड़नमंंगाईये राष्टगान गाये तो हम लोग राष्टगान ही गाएंगे वंद्यमातरम नहीं गाएंगे पिछली बार नगर निगम में भाजपा प्रतियसी जीतिते एहलूई आ लिया जिन्होंने ये वंदे मातरम लागू किया गया था जिसको लेकर मुस्लिम पारसदों में काफी रोस्ता वो काफी नाराज रहे थे और उन्होंने वंदे मातरम के दोरान जब वंदे मातरम गाया जा रहा था तो उस वक्त वे लोग बाहर निकल गए थे वंदे मातरम के दोरान वो लोग बहार निकल गए थे, बाद में लेकर इसको विवाद काफी बड़ा, जो मेर रहे थे, अहलू आलिया, उन्होंने वे बोल जाता है कि जो उन लोगों ने वंदे मातरम का अपमान किया है, उसका सम्मान नहीं किया है, उनकी सज़स्यता रद की जाएगी, बाद में य और तूल पकड़ा, खेर, आब हम बात करते हैं आज की, उस दिर मैंने आप से बोला था, कि हो सकता है कि आने वाले टैम में ये मुद्दा फिर से गर्माए और वंदे मातरम को लेकर फिस से कोई विवाद शुरू हो जाए, कल बाजपा के सभी नव निर्वाचित पारसदो कि हम लोग बाजपा पारसदोने मीटिंग में है, जन्व विरोधियों, नीतियों का हुए हमेशा विरोध करेंगे और वंदे मातरम वो जरूर गाएंगे, अब देखते हैं कि बसपा के परतियासी और दूसरी पार्टियों के परतियासी का इस पर क्या बयान आता है, या मे हो जाला हो, नव भरत टाइमस हो, हमारे सूत्रों से यह भी पता चला है, कि यह मामला शायद आगे तूल पगड़े और बंदे मातरम को लेकर फिर से कोई नया विवाद शुरू हो जाए, आज के लिए फिलाल इतना ही